10 दिवसीय गणेश उत्सव के लिए गणेश मंदिरों के साथ गणेश पंडालों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। गणेश मूर्तियों की दुकानें शहर भर में विभिन्न स्थानों पर सज गई हैं। ऐसे में इस बार मंगल मूर्ति का आगमन उनके प्रिय बुधवार के दिन 31 अगस्त को Ganesh Chaturthi पर होगा। कोरोना से राहत मिलने के बाद इसे खास बनाने की तैयारियों में गणेश उत्सव समितियां दोगुने उल्लास से जुटी हुई हैं। यहाँ पर बड़े बड़े पंडालों में भगवान गणेश की मूर्तियां यहाँ पर स्थापित की जाएंगी। हिंदू धर्म में भगवान गणेश विद्या, बुद्धि, विघ्नहर्ता, विनाशक, मंगलकारी, सिद्धिदायक और समृद्धिदाता के प्रतीक है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान गणेश का जन्म भाद्रपद शुक्ल पक्ष चतुर्थी को मध्यकाल में स्वाति नक्षत्र और सिंह लग्न में हुआ था। हम रुख करेंगे, हमारे साथ Raipur से संवाददाता गौरव शुक्ला लाइव जुड़ गए हैं, बातचीत करेंगे उनसे, हम जानेंगे कि बाजार में किस तरह की रौनक है। गौरव, एक दिन बाद यानी कल बुधवार के दिन Ganesh Chaturthi पर भगवान विघ्नहर्ता भगवान गणपति की स्थापना होगी पंडालों में। इस वक्त जो मूर्तिकार हैं उनका क्या कहना है, किस तरह की मूर्तियां उन्होंने इस बार, क्या प्रशासन की तरफ से भी कोई गाइडलाइन आई है, कितनी उम्मीद लगाए बैठे हैं इस त्योहार से?
जी देखिए, इस बार यदि हम गणेश उत्सव की बात करें तो ये गणेश उत्सव लोगों के लिए खास होने वाला है, क्योंकि पिछले 2 सालों से जो कोरोना के चलते गणेश प्रतिमाओं पर के साइज पर प्रतिबंध लगाया गया था वो इस बार नहीं है। और माना में जो मूर्तिकार है वो गणेश प्रतिमाओं को अंतिम रूप दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जो गणेश प्रतिमाएं हैं उन्हें अंतिम रूप दिया जा रहा है, उनकी साज सज्जा की जा रही है, जो श्रृंगार किया जाता है मूर्ति बनने के बाद वो श्रृंगार किया जा रहा है। और बड़ी संख्या में जो मूर्तियां हैं यहाँ पर मूर्तियां भी देखने को मिल रही है। 11 फीट से अधिक की जो मूर्तियां हैं वो यहाँ पर बनाई गई हैं। और ख़ास बात ये रहेगी कि इस बार का उत्सव और इसलिए खास हो जाता है क्योंकि पंडाल जो है वो काफ़ी बड़े बड़े बनाए गए हैं पूरे राजधानी Raipur समेत छत्तीसगढ़ में, और एक अलग ही रूप जो है गणेश उत्सव का वो देखने को मिलेगा। और बड़ी बड़ी मूर्तियां हैं, अलग अलग तरीके की मूर्तियां हैं। कहीं भगवान गणेश को हनुमान भगवान के ऊपर कंधों में बैठाया गया है, तो वहीं साथ ही साथ शिव भगवान का भी रूप भगवान गणेश को दिया गया है। तो एक अलग सा उत्साह जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं यहाँ पर कुछ लोग भी हैं जो मूर्ति लेने के लिए पहुँचे हुए हैं, उनकी प्रतिमा जो है गणेश भगवान की प्रतिमा है <clears throat> वो लेने पहुँचे हुए हैं। हम उनसे ही बात करते हैं कि कितना उत्साह रहेगा और किस तरीके से जो उत्साह बनाने की तैयारी है, पंडाल भी बड़े रहेंगे। हम उनसे ही सीधे बात करते हैं। आप कहाँ से आए हुए हैं? एक उत्साह का बात है इस बार, क्योंकि कोरोना काल नहीं है।
कांकेर से आए हम लोग।
कितना उत्साह रहेगा, कितनी बड़ी मूर्ति ले जा रहे हैं?
इस बार बहुत ज़्यादा रहेगा उत्साह।
क्या लगता है इस बार किस तरीके से आप लोग उत्सव को बनाएंगे, क्योंकि पिछले 3 सालों से उत्सव में एक प्रकार से प्रतिबंध था, छोटी मूर्तियां बैठानी थी, और इस बार आप लोग कितनी बड़ी मूर्ति ले जा रहे हैं?
इस बार हमारी 11 फीट की मूर्ति।
उत्साह कितना रहेगा?
उत्साह उससे डबल रहेगा।
देखिए, ये तो कांकेर से मूर्ति लेने आए हैं, भगवान की प्रतिमा को कांकेर से लेने पहुंचे हुए हैं। मूर्तिकार भी हमारे साथ हैं, हम उनसे पूछते हैं। जो पिछले 2 सालों से कोरोना के चलते प्रतिबंध लगा था और एक भव्य भव्य मूर्तियां हैं आपके द्वारा बनाई गई है, किस तरीके का लोगों का प्रतिसाद मिल रहा है और कैसा लगा?
बहुत उत्सव लग रहा है, माने कि 2 साल से बड़ी मूर्ति बैठी नहीं है, प्लस क्या है आदमी लोगों को खुशी दब गया है और ज़्यादा खुशी ज़्यादा बढ़ गई इस बार, और कुछ नहीं बस।
तो देखिए, जहां मूर्तिकारों में भी इस बार उत्साह है, तो वहीं जो गणेश पंडाल और घर में मूर्तियां बैठाते हैं उन्हें भी इसे लेकर उत्साह है, और ये उत्साह कल और ज़्यादा हो जाएगा जब गणेश भगवान घरों में और पंडालों में स्थापित होंगे। जी।
चलिए गौरव, इतना तो समझ आ रहा है Raipur में मूर्तिकारों ने काफी मेहनत की है और इस बार इस त्योहार से भी काफी उम्मीदें हैं। बने रहें आप। Bhopal का रुख कर लेते हैं, आकर्ष शर्मा हमारे साथ जुड़ गए। आकर्ष, राजधानी में फिलहाल Bhopal की बात करें तो मूर्तिकारों का क्या कहना है कि प्रशासन की तरफ से ऐसी कोई खास गाइडलाइन कोरोना के चलते नहीं है, लेकिन पिछले 2 सालों में काफी कुछ परेशानियों का सामना इन मूर्तिकारों को करना पड़ा था। इस बार काफी उम्मीदें लगाए बैठे हैं मूर्तिकार।
जी दीपक, आपने सही कहा कि पिछले 2 सालों में जरूर फीका गणेश उत्सव रहा, लेकिन इस बार गणेश उत्सव की काफ़ी धूम देखने को मिल रही है। इस वक्त मैं राजधानी Bhopal के एक मूर्ति पंडाल में हूं और आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी मूर्तियां यहां पर बनाई गई हैं। करीब 15-15 फीट की मूर्तियां हैं। पिछले सालों में हमने देखा था छोटी छोटी मूर्तियां घर में रखी गई थी, लेकिन इस बार काफ़ी बड़े पंडाल बनाए गए हैं। हम कह सकते हैं कि पिछले सालों जिस तरीके से हमने देखा, बीते 2 साल से पहले जिस तरीके से गणेश उत्सव मनाया जाता था, इस साल राजधानी Bhopal में उसी तरीके से गणेश उत्सव मनाया जाएगा। और ये मूर्ति आप देख रहे हैं काफ़ी विशालकाय मूर्ति है और इसकी जो हाइट बताई जा रही है करीब 20 फीट तक इसकी हाइट है। और अमूमन हम देखते थे कि इतनी बड़ी मूर्तियां पिछले 2 सालों में नहीं रखी गई थी क्योंकि गाइडलाइन थी, लेकिन इस बार फिर से लोगों में उत्साह और बड़ी बड़ी मूर्तियां लेने लोग आ रहे हैं। छोटी मूर्तियों का क्रेज है, छोटी छोटी कॉलोनियों में या घरों में जो है मूर्तियां रखी जाती हैं। जिस पंडाल में मौजूद हूँ करीब 100 से ज़्यादा यहाँ पर मूर्तियाँ बनाई गई हैं। अलग अलग तरीके की काफ़ी सुंदर प्रतिमाएं बनाई गई हैं। जैसे ये मैं आपको एक प्रतिमा दिखाना चाहूँगा जिसमें आप देख रहे हैं भगवान जो हनुमान हैं उनकी गोदी में जो है भगवान गणेश बैठे हुए हैं। तो अलग अलग तरीके से मूर्ति हैं। मूर्तिकार भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। पिछले 2 साल जरूर फीका रहा, मूर्तियां आपकी नहीं बिकी, लेकिन इस बार आप किस तरीके से देख रहे हैं, कैसा व्यवसाय हो रहा है आपका?
पूजा का उत्सव तो बहुत है आदमी का इस साल। हाँ, हर जगह के बैठने का इरादा है, लेकिन क्या हुआ, हम लोग को जो मूर्ति जिस रेट में बेचना था उस रेट में बेच नहीं पा रहे, क्योंकि अब ये लॉकडाउन का असर अभी भी इसके ऊपर चल रहा है।
मतलब मूर्तियां खरीदने लोग बड़ी संख्या में आ रहे हैं, लेकिन उतनी प्राइस नहीं मिल रही
प्राइस मिल रहा है क्योंकि प्राइस नहीं मिल रहा है। जिस हिसाब से हम लोग खर्चा कर रहा है लेकिन उस हिसाब से अभी तक नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि वो कोरोना का जो असर था अब उसी का ही असर चल रहा है इसके ऊपर।
पैसे नहीं है लोगों के ऊपर।
पैसा नहीं है। हाँ,
आपने कितनी बड़ी बड़ी मूर्तियां बनाई देखी हैं, विशालकाय मूर्ति भी है आपके पास, और कितना समय लगा है?
हमारा यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा वो 10 फीट का मूर्ति लास्ट है और जो बाकी मूर्ति 8 फीट 5 फीट न्यूट्रल में बनाते हैं, हम लोग बड़ा मूर्ति नहीं बनाते हैं। और मूर्ति हम लोग को गणेश जी का काम 1.5 महीना से चल रहा है अभी।
1.5 महीने से चल रहा है। दीपक, इनका कहना उत्साह काफी है, लेकिन पिछले सालों के मुकाबले हम ये जरूर कह सकते हैं जो मूर्ति यदि 20,000 रुपए की बिकती थी तो वो मूर्ति 12 या 15,000 में ही बिक रही है। लेकिन उत्साह देखिए, सुबह से ही लोगों का पहुंचने का सिलसिला जारी है और बड़े बड़े ट्रक लेकर आ रहे हैं अपनी मूर्ति लेने के लिए। और यहाँ पर मूर्ति को जो ले जाने का सिलसिला आप देखिए, यहाँ पर जो मूर्ति है उसको तैयार किया जा रहा है। और यहाँ पर कुछ जो लोग मूर्ति लेने आए हैं उनसे भी हम बात करेंगे कि वो कहाँ से आए हैं और उनकी कौन सी मूर्ति है। भाई साहब, कहाँ से आए हैं आप लोग?
Sagar golden palm से।
Sagar golden palm Katara hills.
Katara hills से।
कटार है सागर गोल्डन पंप।
काफी दूर से आए हैं आप यहाँ पर मूर्ति लेने।
हाँ, काफ़ी दूर।
कौन सी मूर्ति है आप लोगों की? यदि आप लोग
हमारी ये यहाँ पे मूर्ति रखी हुई है 8 फीट की।
कितने की आपने ली है? और पिछले 2 साल जरूर हम कह सकते हैं कोरोना पेंडेमिक में जरूर प्रभावित रहा, आप लोग शायद मूर्ति भी नहीं रख पाए होंगे।
उस समय नहीं रखा है। बाकी ये हमारे को 8वां साल है मूर्ति रखते हुए। 2015 से सागर गोल्डन पाम में मूर्ति रखा रही है। ये मूर्ति का साइज़ क्या है? 8 फीट का साइज़ है ये।
अच्छा, कितने लोग आप लोग लेने आए हैं और क्या प्राइस है इसकी, और किस तरीके से इस बार आप गणेश उत्सव मनाने वाले हैं?
प्राइस।
16,000 रुपये इसकी कीमत है और हम लोग 10 लोग लेने आए हुए हैं यहाँ पे। ये पिछले 8 वर्ष से हम लोग सागर गोल्डन पाम में गणेश जी और माता जी का स्थापना करते आए हैं।
कोरोना ने पिछले 2-3 साल हम बोले फीका कर दिया था, इस बार किस जश्न के साथ आप लोग मना?
इस बार भरपूर जोश के साथ हैं क्योंकि कोरोना ने हम लोगों को मिलने भी नहीं दिया और ये सांस्कृतिक कार्यक्रम ही होते हैं जो हमारे हिंदुत्व की पहचान बनाते हैं और लोगों को आपस में जोड़ने का कार्य करते हैं।
तो दीपक, आपने सुना काफी उत्साह है, 2 सालों की बात कर रहे हैं, लेकिन इस बार वो बोल रहे हैं कि ये पर्व ही होते हैं जो एक दूसरे को जोड़ते हैं, और यही कारण है कि बड़ी संख्या में सुबह से ही लोग मूर्ति लेने के लिए पंडालों में पहुंच रहे हैं।
जी
दीपक।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका भी आकर्ष इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमारे साथ देखिए राजधानी Raipur और राजधानी Bhopal से हमारे सहयोगी रिपोर्टर्स जुड़े और उन्होंने मूर्तिकारों से, खरीदारों से भी बातचीत की। और जाहिर है कि Bhopal में एक मूर्तिकार का यही कहना है कि जो कीमत वो चाहते हैं वो कीमत उन्हें नहीं मिल पा रही है, लेकिन ठीक है, उनका गुजारा हो रहा है। और इस बार कई संख्या में, बड़ी संख्या में भगवान गणेश के भक्त इस वक्त मूर्ति खरीदने के लिए पहुंच रहे हैं।